नमस्कार मैं हूँ गोपी कृष्ण साहू और आप देख रहे हैं मिडिया 24 न्यूज रैपूर इस्थित होराइजन मल्टी स्पेसिलिटी होस्पिटल में चार गंबीर के से सामने आए हैं मरीजों के परिजनों ने बताया कि होराइजन हस्पिटल में सभी मरीजों के इलाज बहुत अच्छी तरह से हो रहा है जिससे उन सभी लोगों की स्वास्थ में परिवर्तन हो रहा है कोई नशापानी तो नहीं कर रही से अब रभीवार के दिर रही सोतक लनी जाना धम तरी लपन सारी लाइबर गे रही से अवलावात रही से अब वहीं दूर भटना हो है लोगों को किसी भी प्रकार का कोई तकलीफ नहीं वहन करना पड़ रहा है यह हम चेत्मी चागे थे उचाई से गिर गय थे फिर इदर अब पैसर हो गया रहा फिर उसके बाद मेह कारहा था शूचल में ईलाच ले आई थे तो फिर ये नसी जाम रहा तो उसके लिए पेट से पाइप लगाए रहा तो पाइप लगा है तो फिर वो बोले यहां डीके हस्पिटल में ले जाओ डीके हस्पिटल में लेकी गए तो फिर बोला चार महने बाद अपरेशन करेंगे तो ठीक है तो फिर चार मैंने बाद आए यह करोना लग गया रहा तो फिर उसके बाद आवाए रहे तो बोला नहीं होगा तो इसलिए हम यह हस्पिटल में आगे है अब रुसन होने के बाद अभी सितिक अच्छी है अभी कुछ ठीक है तरह मिल रहा है अब बोखार आगे और उसका बाद फिर खांसी भी आगे वकर बाद फिर में है यह हस्पिटल पहुंचे है फिर भरती करिश वह जिसे फिर पाइप जालके शीन अंदर पंडरी सुष बाहर करिश अब इसे हस्पिटल में तो मज़दार इलाज चला कोई बाद तकलिप नहीं ह ठीक हेस्पिटल है हाघ जेट की सीज़ा है अभी कोई आकमलाः परिशानी तरह यहाँ है कोई परशान जीश है। इलाज पानी भढ़िया सोँ है Augg shoe में इराज पाने जो चर्kę हरूं झंभा जालेश रीकोड़ा ए कइसे चलेजिते उन उहां से बताया तो उह से बताया। इलाज ठीक ठाक हो रहा है बढ़ियां, देख बाल अच्छी दरीगा नहीं, इलाज तो बढ़ियां होता है, आगे से बढ़ियां होता है, काहे ही जुठा लाबारी काले।